तो दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप बेहतर होंगे। और भारत में चल रहे इस महालोकतंत्र के पर्व पर आप सभी को एक बार फिर से मैं बहुत बहुत बधाई देता हूं कि आज जल्द ही आप लोगों के सामने एक बहुत बेहतरीन पर्व होली के साथ साथ चुनाव का पर्व आने वाला है। और आपको पता है कि जो वर्तमान सिचुएशन चल रहा है हिंदुस्तान में, वह वर्तमान सिचुएशन कुछ ऐसा हो चला है जहां पर किसानों की बात, युवाओं की बात, नौजवानों की बात, गरीबों की बात, मजलूमों की आवाज़ को एकदम बेरहमी के साथ दबाया जा रहा है। आप लोग इसका अनुभव करते होंगे, देखते होंगे। जैसा कि हमने क्या बताया कि एक पंजाब का मुद्दा अगर देखें तो हाल फिलहाल में पंजाब में देखें किस तरीके से किसान केवल एमएसपी को लेकर डटे हैं कि अगर आपने, चलो ठीक है, हमने डेढ़ साल आंदोलन किया और आपने कहा कि ठीक है हम आपको एमएसपी वाला जो मुद्दा है सुलझा देंगे, तो किसान का कहना है कि बस मुझे आप यह लिख कर दे दीजिए कि हमारी जो फसल है वो खरीदारी एमएसपी पे होगा, आप नहीं दे रहे हैं। चलिए ठीक है। युवाओं की हाल आप आए दिन उत्तर प्रदेश में देख रहे हैं, ऐसा कोई पेपर बचा ही नहीं उत्तर प्रदेश में जो लीक नहीं हुआ हो। और सौभाग्य की बात यह है कि 2024 लीप वर्ष है और 2024 में उत्तर प्रदेश में जो भी परीक्षाएं हुई वो सभी परीक्षाओं के पेपर लीक हुए। साठ हजार पुलिस की भर्ती और 60 लाख फॉर्म, 400 R O A R O की भर्ती, 12 लाख फॉर्म। अब सोचिए कितना बड़ा बेरोजगारी हिंदुस्तान में चल बसा है। किसी भी सामाजिक संस्था को बनाया तो नहीं जा रहा है, लेकिन जो बनी बनाई संस्थाएं हैं उसका लगातार प्राइवेटाइजेशन किया जा रहा है। इसका मतलब यह है कि अगर हम पहलुओं पर नज़र डालें तो यह पाएंगे कि जो पुरानी सरकार के द्वारा बनाई गई जो भी कंपनियां थीं, हाल फिलहाल में उसमें जो हिस्सेदारी है वो प्राइवेट के हाथों में है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये आंकड़े कह रहे हैं। चलिए ठीक है, अब समस्या इस बात की है कि भारत में संवैधानिक संस्थाओं की बात है। मैं पहले ही स्पष्ट करना चाहता हूँ कि मैं किसी भी संवैधानिक संस्थाओं पर उंगलियाँ नहीं उठा रहा हूँ, लेकिन मैं ये ज़रूर देख रहा हूँ, एक नागरिक होने के नाते जो मैं देख पा रहा हूँ उसे बताना मेरा कर्तव्य है। हाल फिलहाल में भारत में जो है लोकसभा का चुनाव होने वाला है संपूर्ण भारत में, और संपूर्ण भारत में लोकसभा के चुनाव की तैयारी दो महीने एक महीने में पूरे भी कर लिए जाते हैं और उसके रिजल्ट भी आ जाते हैं। चलिए ठीक है, कोई बात नहीं। अगर सरकार जिस तरीके से, मैं फिर कह रहा हूं कि चुनाव को लेकर कितना सक्रिय रहता है कि दो तीन महीने के अंतर्गत चुनाव को करा लिया जाता है और उसकी घोषणाएं भी हो जाती हैं। अगर सोचिए युवाओं के लिए भी कोई ऐसी एक रोड मैप होता, उनके भविष्य ऑन फ्यूचर को लेकर के कोई एक ऐसे सरकार के द्वारा रोड मैप बनाया जाता जिसमें यह पॉइंट्स मेंशन होते कि इस महीने में फॉर्म निकलेगा, इस महीने में परीक्षाएं होंगी और इस महीने में नियुक्ति की जाएगी। कुल मिलाकर के अगर दो तीन महीने की एक रोड मैप बनाया जाता तो शायद भारत में जो आज बेरोजगार युवा टहल रहा है ऐसा उसके साथ नहीं होता। चलिए ठीक है, मैं मानता हूं कि चुनाव भारत में बेहद ज़रूरी है और होना भी चाहिए, क्योंकि हर पाँच साल पे ये आकलन करने के लिए मिलता है कि क्या हमारे द्वारा जो कार्य किया जा रहा है वो सही है या गलत है, और उसी के आधार पर जनता अपने निर्णय लेगा या हमें वोट मतदान करेगा। लेकिन जहां पर जनता के आवाज़ को ही उठाया जा रहा है, बावजूद जनता आवाज़ दे रही है, तो बात कहीं ना कहीं भाई घोटाला है। अब हाल फिलहाल में संवैधानिक संस्था जो चुनाव आयोग है, चुनाव आयोग में जनरली तीन सदस्य होते हैं, ठीक है। वर्तमान में जो उसमें दो पद हैं चुनाव आयुक्त का, वो दो पद खाली हुए। चलो ठीक है, एक पहले से खाली था, एक वर्तमान समय में इतना जल्द चुनाव आयुक्त का बिना किसी संदेश के राष्ट्रपति महोदय को इस्तीफा सौंप देना क्या कुछ प्रदर्शित करता है। आप सोचिए कि अगर चुनाव किसी घर में तीन व्यक्ति हैं और एक व्यक्ति बिना किसी वजह के या बिना किसी गार्जियन के बताए हुए अगर वो दुनिया मतलब दुनिया छोड़ के दूसरे मतलब भारत छोड़ के दूसरे देश में चल जाए, असंभव, असंभव है कि नहीं? लेकिन यहाँ पर चुनाव आयुक्त ने बिना कुछ बताए इस्तीफा राष्ट्रपति महोदय को सौंप दिया। और ये भी बात है कि उस इस्तीफे पर एक बार भी राष्ट्रपति महोदय से पूछा नहीं गया कि भैया आप कारण क्या है कि क्यों इस्तीफा दे रहे हैं। चलिए ठीक है, उस इस्तीफे को स्वीकार कर लिया गया। इससे एक बात तो स्पष्ट हो रहा है कि चुनाव आयोग के अंदर कुछ न कुछ ऐसी एक्टिविटी चल रही है जो वर्तमान परिदृश्य में यह इंडिकेट करता है कि कहीं न कहीं इस पे सरकार का भी एक दबाव काम कर रहा है। अब वो दबाव, पॉलिटिकल प्रेशर कैसा है ये मुझे नहीं पता है, लेकिन अब समस्या इस बात की है कि उस चुनाव आयोग की नियुक्ति ही सरकार करती है। तो आप अभी हाल फिलहाल में देखिए, उच्च न्यायालय के जज साहब ने किया क्या कि चुनाव आते ही अपना अपने पद से इस्तीफा दे दिया और इस्तीफा देकर के मोदी जी के चरणों में क्या कर दिया, डुबकी लगा ली। मोदी जैसे गंगा सागर में उन्होंने डुबकी लगा लिया। इसका मतलब यह है कि कहीं न कहीं वो साहेब पहले जो है सही तरीके से न्याय में पारदर्शिता नहीं करते थे। हम बात कर रहे थे चुनाव आयोग की नियुक्ति पर। अब जो चुनाव आयुक्त होते हैं, जनरली देखिए हुआ क्या कि पिछले परिदृश्य में जाएंगे तो वहां पर यह बात था कि पहले जो चुनाव आयुक्त की नियुक्ति होती थी वो सीधे सरकार के द्वारा होती थी, लेकिन अब जब सरकार के द्वारा ही नियुक्ति हो रहा है तो इसका मतलब यह है कि चुनाव आयुक्त भी सरकार की बातों को सुनेंगे, ऐसा हो सकता है। चलिए ठीक है, कोई बात नहीं। अगर ऐसा हो सकता है तो विपक्ष के लोगों ने कहा कि ये तो भाई गलत बात है। चलिए ठीक है, विपक्ष के लोगों ने सुप्रीम कोर्ट में रिट दाखिल की। उन्होंने कहा कि भैया देखिए, चुनाव आयुक्त ही ऐसा एक संवैधानिक पद है जो पूरे भारत में चुनाव का आयोजन कराता है। अब जब यही किसी प्रसाद पर्यंत पे होगा या किसी सरकार के द्वारा नियुक्त किया जाएगा तो जाहिर सी बात है वो सरकार के साथ यस में यस करेगा। तो विपक्ष के लोगों ने जब सुप्रीम कोर्ट में रीट दाखिल किया तो रीट में सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया उस फैसले में कहा गया कि देखिए भाई, यह बात गलत है, अभी जब जब तक कोई कानून नहीं है तब तक जो चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति है उस नियुक्ति के उस नियुक्ति में भारत सरकार मतलब प्रधानमंत्री, उच्चतम न्यायालय के चीफ जस्टिस और विपक्ष का नेता, इन ती, ये तीनों मिल करके चुनाव आयुक्त की क्या करेंगी, नियुक्ति करेंगे। चलिए भाई, अब तो बात समझ में आता है कि बीच में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी हैं, इसलिए चुनाव आयुक्त की नियुक्ति में पारदर्शिता हो सकती है, ठीक है। लेकिन जब आज वर्तमान परिदृश्य में जब चुनाव आयुक्त ने इस्तीफा दिया तो अब चुनाव सर पे भी है, दस पंद्रह बीस दिन में चुनाव की घोषणाएं डेट भी घोषित हो जाएंगी। अब ऐसे में अब सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है वह फैसला में कहा गया कि जब तक कोई सरकार कानून नहीं बना लेती संसद के द्वारा, तब तक सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बनाए गए कानून के तहत ही चुनाव आयुक्तों का नियुक्ति किया जाएगा। इसका मतलब यह कि भारत का प्रधानमंत्री, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और विपक्ष का नेता अपोजिशन मिल करके चुनाव आयुक्त की नियुक्ति करेंगे। लेकिन सरकारें तो तेज थी, 2014 के बाद की जो सरकार थी कानून वानून बनाने में बड़े तेज थे, उन्होंने जल्दी जल्दी में कानून बनाया और उस कानून में यह मेंशन किया गया कि चुनाव आयुक्ति की, आ, आयुक्त की नियुक्ति केवल और केवल प्रधानमंत्री और मंत्रिमंडल का कोई एक कैबिनेट मंत्री होगा, जैसा कि वर्तमान में गृह मंत्री रहता है, और लीडर ऑफ अपोजिशन शामिल होंगे चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति में। इसका मतलब ये है कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बनाए गए कानून में जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया था, उन्होंने सर, संसद ने उसे क्या कर दिया, आउटलाइन कर दिया। अब तो फिर वही बात है कि सरकार और सरकार के कैबिनेट मंत्री दो और लीडर ऑफ अपोजिशन तीन, वैसे भी दो और वन का बहुमत है। वैसे भी आपको पता है कि भारत जैसे लोकतांत्रिक देश में वर्तमान परिदृश्य में किस तरीके से लीडर ऑफ अपोजिशन का शोषण किया जाता है, उन्हें किस तरीके से उनके आवाज़ को दबाया जाता है। तो आप सोचिए कि जब सर, जब चुनाव आयुक्त का गठन होगा तो दो तो पहले सरकार और केंद्रीय मंत्रिमंडल है, लीडर ऑफ अपोजिशन अकेले बेचारा वैसे भी आवाज़ को दबा दिया जा रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि कुल मिलाकर के भारत सरकार के प्रसाद पर्यंत, मतलब भारत सरकार जिसको चाहेगा उसी को ही जो है चुनाव आयुक्त बनाएगा। इसमें ये भी बात हो सकता है कि आज भाई भारत सरकार ने जिसको नियुक्त किया चुनाव आयुक्त, कल वही चुनाव आयुक्त भारत सरकार के साथ यस में, भारत सरकार जो भी कहेगा कहेगा यस, नो कहने की उसकी आदत ही नहीं रहेगी।
ऐसे में जब भारत में लोक लोकसभा का चुनाव सर पर है, ऐसे में जहां एक तरफ सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्टोरल बॉन्ड को असंवैधानिक घोषित किया, तो दूसरी तरफ लीडर ऑफ अपोजिशन ने सुप्रीम कोर्ट में एक रीट दाखिल किया, पीआईएल दाखिल किया, और उसमें कहा गया कि सरकार के द्वारा चुनाव आयुक्त की नियुक्ति नहीं किया जाएगा, इसके लिए सुप्रीम कोर्ट कोई कानून बनाए। अब समस्या इस बात की है कि पहले की जो कानून थी वो कानून जो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बनाया गया था, क्या वही कानून फिर से बने? और ऐसा होना भी चाहिए, क्योंकि किसी भी सदस्य की नियुक्ति में यदि कोई कानूनी सलाह या कोई कानूनी प्रावधान नहीं रहे, यदि सरकार के द्वारा किसी केवल किसी के चुनाव किया जा रहा है, यह बात एकदम से गलत है। अब समस्या ये है कि लीडर ऑफ अपोजिशन के इस मांग पर सुप्रीम कोर्ट का क्या कुछ जजमेंट आएगा, वो जजमेंट देखना बड़ी ही दिलचस्प होगी। और यदि वह जजमेंट लीडर ऑफ अपोजिशन की तरफ आती है या उसके तरफ जाती है, तब तो समझिए कि भारत में अभी कुछ संस्थाएं ऐसी हैं, लोग जो है लोकतांत्रिक संस्थाएं जो अभी अपनी फ़र्ज निभा रहे हैं, जैसा कि अभी हाल फिलहाल में इलेक्टोरल बॉन्ड पर सुप्रीम कोर्ट को देखा गया, और ऐसा होना भी चाहिए, नहीं तो एक तरफा जो है फिर वही बात आएगी कि यस भारत सरकार कहेगी ये काम सही है तो वो बोलेगा यस सही है। तो अब देखना है कि सुप्रीम कोर्ट का क्या कुछ जजमेंट इस पर आता है, तब तक हम इसे देखेंगे, क्योंकि इसकी सुनवाई पंद्रह तारीख को होने वाली है। इसका मतलब ये है कि कल या परसों में इसकी सुनवाई होने वाली है कि चुनाव आयुक्त की नियुक्ति आखिर कैसे होगा, क्या उसके प्रावधान हैं, क्या पुराने जो रू जो नियम कानून सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बनाया गया था उसको फिर अमल में लाया जाएगा या कोई एक दूसरा रास्ता निकाला जाएगा। मुझे जहाँ तक लगता है कि अगर किसी भी संवैधानिक पोस्ट पर संवैधानिक व्यक्ति का चुनाव किया जाए तो उसमें संविधान में जो पहलू हैं और साथ ही साथ जो उच्चतम न्यायालय है अर्थात जो कानून है उसका भी होना बेहद ज़रूरी हो जाता है। तो बने रहिए, देखते हैं कि इस मुद्दे पर क्या कुछ निकल करके आता है, फिर हम उस पर बात करेंगे आपसे। बहुत बहुत धन्यवाद।